So dear students, welcome to our YouTube channel Maths Study Zone. So आज से जो हम लोग क्लास टेंथ का जो फिजिक्स सीरीज है वो स्टार्ट करेंगे और जो फर्स्ट चैप्टर है that is about electricity. So electricity है क्या, किस तरह का फेनोमेनन है, सो, हम लोग इसी के बारे में आज से स्टार्ट करेंगे। So let us start about the electricity. So electricity में देखा जाए, सो electricity है क्या, तो electricity एक तरह का क्या है, it is a form of energy. क्या है फॉर्म ऑफ एनर्जी? हम लोग जानते हैं कि एनर्जी का वेरियस फॉर्म्स होता है, heat energy, light energy, electric energy, sound energy, इस तरह का अलग अलग एनर्जी है। So one of the energy क्या है, इलेक्ट्रिस इलेक्ट्रिक एनर्जी है, that is electricity, right. तो electricity ऐसा फेनोमेनन है जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, कोई भी जो मशीनरी चीज़ होती है उसको रन कराते हैं। जैसे suppose in our daily life हम लोग क्या करते हैं कि डेली लाइफ में टेलीविज़न को रन करते हैं, उससे उसका जितने भी अभी रेलवेज़ का जो ट्रेन्स होते हैं वो यूज़ किया जाता है रन करने के लिए। जो बड़े बड़े इंडस्ट्री होते हैं उसमें क्या है, हैवी मशीन्स होता है उसको रन करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। सो electricity का इन our daily हमारे लाइफ में जो है एप्लीकेशंस है, हर फील्ड में रेफ्रिजरेशन हो, एसी हो, इस तरह का अलग अलग कंपोनेंट्स और जो वेरियस अप्लायंसेस है उसका यूज़ करते हैं रन करने के लिए, राइट। और electricity के बारे में हम लोग उसका एप्लीकेशन देखें तो क्या है, it's controllable and convenient form of energy. इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, electricity को कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि अलग अलग मशीन्स और अलग अलग जो पार्ट्स होते हैं उसका अलग अलग रेटिंग होता है। सपोज कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट होता है जो कि वन ampere कंज्यूम करते हैं। ampere क्या है, ये हम लोग अभी यूनिट होता है, ये हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जो फाइव ampere रेटिंग होता है, राइट। तो इस तरह से अलग अलग क्या होता है, रेटिंग होता है अलग अलग ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो इसीलिए क्या है कि electricity क्या है, controllable and convenient form of energy है। नाउ अब क्वेश्चन ये है कि इसमें एक टर्म आता है electric current. ये electric current होता क्या है, तो electric current में दो टर्म है, एक है इलेक्ट्रिक, दूसरा है करंट। करंट का मतलब होता है फ्लो, करंट का मतलब होता है फ्लो। कोई भी चीज़ का फ्लो होगा तो उसको हम लोग करंट बोलेंगे, कोई भी चीज़ का फ्लो होगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, करंट बोलेंगे। तो उसी तरह से हमारे पास एयर करंट होता है, एयर करंट एक टर्म है एयर करंट। तो करंट का मतलब फ्लो, तो एयर करंट है इसका मतलब कि एयर का flow. In the same way water current होता है, वाटर करंट। वाटर करंट का मतलब क्या है, वाटर है करंट है, तो करंट मीन्स फ्लो, तो फ्लो किसका, वाटर का। तो यहाँ पे एयर फ्लो करेगा, वाटर फ्लो करेगा, तो उसके अकॉर्डिंगली हम लोग एयर करंट वाटर करंट बोलते हैं। तो थिंग is that important चीज़ ये है कि एयर करंट है, एयर करंट है इसका मतलब कि एयर का फ्लो करेगा। तो एयर जो यहाँ सपोज यहाँ से इस साइड से इस डायरेक्शन में एयर फ्लो करता है, तो ऐसा कुछ क्राइटेरिया होगा ना जिससे कि एयर जो है इस पॉइंट से पॉइंट ए से सपोज पॉइंट बी की तरफ मूव कर रहा है, तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि ए की तरफ जो होगा एयर का हायर कंसंट्रेशन होगा और बी की तरफ क्या होगा, लोअर कंसंट्रेशन होगा एयर का।
तभी क्या होता है, कोई चीज़ फ्लो करता है हाइयर से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। Now water current की बात करें तो वाटर करंट मतलब वाटर का फ्लो। तो वाटर फ्लो क्यों करता है कि यहाँ पे सपोज वाटर का कंसंट्रेशन इस साइड जो होगा इस से ज़्यादा होगा, इसलिए ए से बी की तरफ मूव करता है। अभी कंसंट्रेशन का मतलब ज़रूरी नहीं कि हमेशा कंसंट्रेशन ही डिपेंड करता है, ये भी होता है समटाइम्स कि जो मेन फैक्टर होता है कि सपोज वाटर अगर मूव कर रहा है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ, that means वहाँ पे क्या होगा, प्रेशर डिफरेंस होगा, हाइट का डिफरेंस होगा, एक्चुअल जो टर्म्स है या एक्चुअल जो उसके पीछे रीज़न है। सपोज यहाँ पे अगर वाटर है ओवरहेड, जैसा हम लोग के घर में जो ओवरहेड पे हम लोग जो रखते हैं टैंक जो है, टंकी जो होता है जैसे वाटर टैंक होता है, उसको हम लोग अपने रूफ पे रखते हैं, टेरेस पे रखते हैं, और हम लोग जो नल और टैप जो यूज़ करते हैं वो क्या होता है, नीचे होता है, राइट। अब क्या होता है, यहाँ से ये कनेक्टेड होता है पाइप के थ्रू इस तरह से, राइट। अब इसमें क्या करते हैं हम लोग कि यहाँ पे हाइट का जो डिफरेंस है, सपोज ये पॉइंट ए है and this is point B, तो पॉइंट ए और पॉइंट के बीच का देखा जाए तो हाइट का डिफरेंस है, इसको हम लोग प्रेशर डिफरेंस ही बोलते हैं। तो प्रेशर का डिफरेंस है, तो प्रेशर डिफरेंस के कारण क्या होता है, वाटर का फ्लो करता है, राइट। प्रेशर डिफरेंस के कारण क्या होता है, वाटर फ्लो करता है। सो इन उसी तरह से एयर करंट जो है, एयर का जो फ्लो होता है, एयर फ्लो जो होता है, एयर करंट जो होता है वो क्या होता है, टेम्परेचर डिफरेंस के कारण होता है। टेम्परेचर डिफरेंस होता है दो पॉइंट के बीच में, तब एयर का फ्लो करता है। इन द सेम वे यहाँ भी उसी तरह से कि electric current है, तो करंट का मतलब था फ्लो और इलेक्ट्रिक करंट का मतलब होता है charge, मतलब charge का फ्लो करेगा। जब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ जब charge फ्लो करेगा तब electric current प्रोड्यूस होगा, राइट। अब ये electric current जो प्रोड्यूस होता है ये किस कारण से होता है, what is the what is the main factor behind it, कि वो charge को फ्लो करवाता है, राइट। और ये कैसे charge क्या होता है, फिर एक टर्म आ जाता है इसमें charge, एक टर्म आ जाता है charge. तो charge क्या है, तो charge होता क्या है इसको समझने से पहले हम लोग को पता है कि एक एटम है, तो एटम में जो जो पार्टिकल्स होते हैं, एक होता है प्रोटॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन, then electron, proton और न्यूट्रॉन एन। तो प्रोटॉन जो है पॉजिटिव charge होता है, प्रोटॉन क्या है, पॉजिटिव charge पार्टिकल होता है। इलेक्ट्रॉन जो है निगेटिव charge पार्टिकल होता है, एंड न्यूट्रॉन जो है that is chargeless होता है, this is chargeless, ये न्यूट्रल होता है, इसमें कोई charge नहीं होता। तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों अपोजिट चार्जेस हैं, अपोजिट charge है, एक पॉजिटिव एक निगेटिव, और दोनों का जो न्यूमेरिकली जो charge का जो वैल्यू होता है वो सेम होता है, क्योंकि दोनों पे जो charge होता है वो कितना है, 1.6 into ten raise to minus nineteen coulomb. ये charge का यूनिट होता है कुलम, राइट। तो हम लोग आगे भी इसको डिस्कस करेंगे। तो एक इलेक्ट्रॉन या एक प्रोटॉन में जो charge होता है one point six into ten minus nineteen coulomb, ये न्यूमेरिकली होता है। लेकिन जब प्रोटॉन होगा तो यहाँ प्लस रहेगा, अगर इलेक्ट्रॉन होगा तो इस पर प्लस के जगह पे माइनस हो जाएगा, प्लस के जगह पे माइनस charge हो जाएगा। तो दोनों का न्यूमेरिकली वैल्यू सेम होता है, मैग्नीट्यूड सेम होता है, बट साइन क्या होता है, अपोजिट होता है। तो इसी को बोलते हैं charge पार्टिकल। तो यही charge क्या है, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन का मूव करने का बात होता है, देन electric current होता है। लेकिन आप लोग पढ़ रखे हो कि जो एटम का जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर में क्या होता है, प्रोटॉन होता है, और जो ऑर्बिट होता है वो ऑर्बिट पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन मूव करता है, इलेक्ट्रॉन मूव करता है। तो हम देखें कि जो पार्टिकल्स जो मूव करता है वो कौन है, इलेक्ट्रॉन है। इसका मतलब electric current को, electric current का जो मेन रीजन है कैरियर करने का, वो कौन पार्टिकल है, तो इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन ही क्या करता है, मूव करता है, जिससे electric current का प्रोडक्शन होता है। Proton is playing no particles in this part, proton का कोई यहाँ पे इंपॉर्टेंस नहीं है कि electric current को प्रोड्यूस करे, राइट। नाउ अब electric current कैसे, हाँ, कोई भी कंडक्टर है या कोई है, कैसे होता है उसमें हम लोग समझते हैं। तो यहाँ सपोज हम लोग एक क्या लिए यहाँ पे कंडक्टर है, this is the conductor, ये कंडक्टर है सपोज इस तरह से कोई आयरन का वायर है। अब इसमें आयरन है तो इसमें तो इन्फाइनाइट नंबर ये होता है, इलेक्ट्रॉन्स होता है। You know that, you know that कि केमिस्ट्री में पढ़ रहे हो क्योंकि वन मोल में क्या है six point zero two three into ten पर तेईस एटम्स होता है इस तरह से, तो इतना इलेक्ट्रॉन्स है एक मोल में, तो इसमें कितना मोल्स होगा, तो कितने electrons, infinite number of electrons है, राइट। अब इसमें एक चीज़ क्या है कि जब इसमें रैंडम क्या करता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है आ, कोई भी मेटल्स में इस तरह से, तो हम लोग क्या करते हैं, अगर देखा जाए, ऑब्जर्व किया जाता है, तो इसमें कोई सपोज इतना सा हम लोग रीजन लेते हैं, इतना एरिया का बात करते हैं, तो इस एरिया को हम लोग इस तरह से पॉइंट आउट करें बाहर की तरफ, इसको मैग्नीफाई करते हैं समझने के लिए। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन सपोज यहाँ है, तो इस रीजन का बात करें तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव कर रहे हैं, कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव कर रहे हैं, कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव कर रहे हैं। होता क्या है, रैंडम डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स चारों तरफ मूव करता है। इलेक्ट्रॉन्स जो है सभी क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है वो रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहा है, इस तरह से रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो रैंडम डायरेक्शन मूव करता है तो होता क्या है कि रिजल्टेंट अगर देखा जाए, रिजल्टेंट डायरेक्शन देखा जाए, number of electrons moving in a particular direction, resultant देखा जाए तो क्या हो जाता है, zero. Suppose four electrons upward गया, फोर इलेक्ट्रॉन्स नीचे गया, तो वर्टिकली देखा जाए तो number of electrons moving in a particular direction क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, नलीफाई कर देगा। उसी तरह से राइट और लेफ्ट का बात किया जाएगा तो नलीफाई कर कर जाता है। तो इसीलिए होता क्या है कि जब फ्री स्टेट होता है, इसको बोलते हैं फ्री स्टेट। तो ये फ्री स्टेट में जब इस तरह से मूव करता है इस तरह से मूव कर जब करता है तो उसमें क्या करता है कि वो नलीफाई कर जाता है जब रैंडम डायरेक्शन में मूव करता है तो। लेकिन सपोज़ अगर ये कंडक्टर जो था इसमें हम लोग क्या करते हैं, ऐसा कुछ करें जिससे क्या हो जाए कि सभी इलेक्ट्रॉन्स एक ही डायरेक्शन में मूव कर जाए, इस तरह से एक ही डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स को मूव कराएँ, पार्टिकुलर डायरेक्शन में सब इलेक्ट्रॉन्स को मूव कराते हैं, तब यहाँ पे क्या होता है, electric current का प्रोडक्शन हो जाता है, तब electric current फ्लो करने लगता है यहाँ पे, इसको बोलते हैं, क्योंकि जब पार्टिकुलर डायरेक्शन में सभी इलेक्ट्रॉन्स मूव करेगा तब electric current का प्रोडक्शन होता है। तो कंडीशन ये है और रीज़न ये है, क्वेश्चन ये है कि what is the main factor, factor क्या है जो सभी इलेक्ट्रॉन्स को एक पार्टिकुलर डायरेक्शन मूव करा दे, सभी इलेक्ट्रॉन्स को। अभी जो रैंडम डायरेक्शन इधर उधर सब मूव कर रहा था वो सब एक ही डायरेक्शन में चला जाए, तो रीज़न क्या है? तो यहाँ पे जो इससे पोटेंशियल जो डिफरेंस होता है, जैसे कि हम लोग एयर करंट में पढ़े थे कि टेम्परेचर डिफरेंस का एयर एयर फ्लो करता है, वाटर करंट जो है वो due to pressure difference flow करता है, उसी तरह से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स या फिर charge का जो फ्लो होता है वो किसी कारण होता है, तो पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल का डिफरेंस के कारण होता है। अब ये पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, सब नया टर्म्स है, वो सब हम लोग एक एक करके आगे डिस्कस करेंगे, राइट। सो राइट now अभी समझना है कि यहाँ पे charge जो फ्लो करता है वो किसके कारण होता है, तो that is potential difference के कारण होता है, राइट। सो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था electric current के बारे में। नाउ अब क्वेश्चन ये भी है कि सर फिर charge पार्टिकल जो है आप बोले कि फ्लो करता है, ओनली नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स पार्टिकल जो है वो मूव करता है, तो कभी-कभी charge पार्टिकल को बोला जाता है कि पॉजिटिव charge है, कभी-कभी बोलता है नेगेटिव charge है, ये क्या फिर है? तो अगर सपोज अगर हम कोई एटम ले, मान लो कि सपोज सोडियम का एटम लेते हैं, राइट, एन ए, तो इसमें क्या है, इस समय अभी इसमें प्रोटॉन कितना है, 11 है, और इलेक्ट्रॉन कितना है वो भी 11 है, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर 11 होता है, तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन 11 है। तो इसमें नेट charge अगर देखा जाए, नेट charge, नेट charge क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, नेट charge जीरो हो जाएगा, क्योंकि प्लस इलेवन माइनस इलेवन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो मतलब जो मैग्नीट्यूड तो दोनों का सेम ही होता है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो जीरो हो जाएगा। लेकिन सपोज हम क्या कर रहे हैं, इसमें एक इलेक्ट्रॉन लूज करा दें, एनी how क्या करते हैं, सोडियम पे, सोडियम का जो एन ए था इसका प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, तो प्रोटॉन तो कभी निकलेगा नहीं क्योंकि तो न्यूक्लियस में, तो सपोज इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया ये, तो अब इलेक्ट्रॉन हो गया 10 और प्रोटॉन 11 है, तो अब कौन सा ग्रेटर है, 11 ग्रेटर है कि 10 ग्रेटर है, तो प्रोटॉन ग्रेटर है, तो प्रोटॉन अगर ग्रेटर हो गया इलेक्ट्रॉन से, इसका मतलब कि प्रोटॉन पॉजिटिव charge, इसका मतलब ये पॉजिटिव charge पार्टिकल बन गया, पॉजिटिव charge पार्टिकल बन जाएगा इस केस में। उसी तरह से अगर सपोज कोई एटम पे हम लोग करते हैं, सपोज कोई हमारे पास क्लोरीन का एटम है, क्लोरीन का एटम है, अगर सपोज यहाँ पे क्लोरीन है, इसमें इसका एटॉमिक नंबर 17 होता है, तो इसका प्रोटॉन 17 है, इलेक्ट्रॉन भी 17 है। हम क्या कर रहे हैं, एनी how इस पर एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिए, इस पर एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया जाए, वन इलेक्ट्रॉन प्लस वन कर दिए, तो अब जो होगा प्रोटॉन तो 17 है, प्रोटॉन में तो कोई चेंज नहीं है क्योंकि प्रोटॉन do not take parts in chemical reaction. तो प्रोटॉन 17 ही है, इलेक्ट्रॉन जो है that will be 17 plus 1 18 हो जाएगा। तो अब कौन है, ग्रेटर हो गया 18, इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन हो गया ना प्रोटॉन से, तो इलेक्ट्रॉन जब ग्रेटर देन होगा प्रोटॉन से, इसका मतलब क्या निगेटिव charge पार्टिकल हो जाएगा। इसी तरह से हम लोग पॉजिटिव और निगेटिव charge particles को क्या करते हैं, कंसिडर करते हैं, राइट। नाउ अब क्या है, हम लोग आ, ये जो बेसिक कंसेप्ट था कैसे electric current का फ्लो होता है। नाउ अब यहाँ पे डेफिनेशन लिखा हुआ है, that is what is about the electric current. तो क्या है, amount of charge flown through particular area in unit time. एक गिवन टाइम में एक पार्टिकुलर एरिया से कितना charge फ्लो करता है उसी को क्या बोलते हैं, electric current बोलते हैं, या फिर इसको सिंपल बोलते हैं rate of flow of electric charges. Electric charges का रेट ऑफ फ्लो को क्या बोलते हैं, मतलब गिवन टाइम में कितना charge फ्लो करता है उसी को क्या बोलते हैं, electric current बोलते हैं, राइट। नाउ अब इसमें क्या है, तो जब Electricity का जब ये हुआ था, डिस्कवर हुआ था, एट that time क्या इलेक्ट्रॉन्स का डिस्कवर नहीं हुआ था। When electricity was discover, जब electric current का डिस्कवरी हुआ था उस समय इलेक्ट्रॉन का कुछ पता नहीं था, उस समय इलेक्ट्रॉन का कोई डिस्कवरी नहीं था। इसीलिए उस समय ऐसा सोचा जाता था कि जो करंट का जो डायरेक्शन है वो क्या है, पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल, मतलब पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ। तो वही लिखा हुआ है, तो इसको बोलते हैं conventional direction of current, electric current का conventional direction. So when electron was not discovered at the time of discovery of electricity, it was assumed that the direction of current is along the direction of flow of positive charge. मतलब पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ, मतलब क्या पॉजिटिव charge जिस डायरेक्शन में फ्लो करता है उसी डायरेक्शन में एज्यूम किया गया कि वो electric current का ही डायरेक्शन है, क्योंकि उस समय इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन्स नहीं था तो निगेटिव charge की कुछ बात नहीं था, तो पॉजिटिव से पॉजिटिव charge जिस डायरेक्शन में मूव करता है उसी डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन को बोला गया electric current डायरेक्शन, और इसको बोलते हैं कन्वेंशनल, इसी इसको बोलते हैं कन्वेंशनल। लेकिन एक्चुअल में जो है, लेकिन एक्चुअल में अगर पूछा जाएगा आपसे, एक्चुअल में पूछा जाए कि डायरेक्शन ऑफ electric current क्या है, तो वो क्या होता है आपका निगेटिव या फिर निगेटिव charge से, निगेटिव charge का फ्लो, मतलब इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो, इलेक्ट्रॉन्स जिस डायरेक्शन में फ्लो करेगा उसी डायरेक्शन को क्या बोलते हैं, electric current बोलते हैं। एक्चुअल है, right, negative to positive terminal. लेकिन कन्वेंशनल क्या होता है हमारा पॉजिटिव से निगेटिव या flow of positive charge. Now मैंने यहाँ पे अभी बताया कि जो करंट होता है, करंट I, करंट को हम लोग जो डिनोट करते हैं कैपिटल I से, इस तरह से, स्मॉल से भी कहीं कहीं करते हैं बट I से करते हैं, सिंपल सी बात है। तो करंट I equal to हमने बताया कि flow of electric charge, rate of flow of electric charge, charge को हम लोग क्यू से डिनोट करते हैं और पर यूनिट टाइम, यही होता है करंट का फॉर्मूला। तो I equal to क्या होता है, क्यू बाई टी। अभी डेफिनेशन में बताया ऊपर कि current, electric current is the rate of flow of electric charge, electric charge का रेट ऑफ फ्लो होता है, तो electric charge को क्यू से डिनोट करते हैं, तो इसीलिए करंट हो गया I equal to Q by T.
वेयर I को बोलते हैं electric current, आई को बोलते हैं electric current, और क्यू को बोलते हैं charge, charge जो फ्लो करता है उसको क्यू बोलते हैं, और टी हो गया टाइम पीरियड, मतलब कितने टाइम पीरियड में कितना इलेक्ट्रॉन्स मूव किया। अब जो यहाँ पे अलग अलग यूनिट होता है, जैसे कि suppose unit in the sense, suppose आप लोगों को पता है कि डिस्टेंस जो होता है, डिस्टेंस का हम लोग यूनिट लेते हैं, मेजर करते हैं तो मीटर में करते हैं, सेंटीमीटर में करते हैं, मिलीमीटर करते हैं, इस तरह से अलग अलग यूनिट होता है। उसी तरह से charge जो होता है क्यू, उसको मेजर किया जाता है कूलम में। charge को हम लोग मेजर करते हैं कूलम में, C O U L O M E, coulomb, जिसको सी डिनोट करते हैं। और टाइम पीरियड को तो सेकंड में करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। और करंट को हम लोग आई से डिनोट करते हैं, इसका भी यूनिट होता है, लेकिन हम लोग आगे इसको डिस्कस करते हैं, राइट। Now अब क्या है, इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, ये न्यूमेरिकली क्या है, इसका वैल्यू हम लोग I equal to Q by T का करते हैं, राइट। तो अब आता है हमारा total charge, total charge on any body. किसी बॉडी पे टोटल कितना charge होता है तो वो कैसे लिखते हैं, तो टोटल charge जो है किसी बॉडी पे क्यू इक्वल टू लिखते हैं N into E, N into E. देखो इसको हम लोग बोलते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ charge, इसको बोलते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ charge, मतलब टोटल charge है किसी बॉडी पे, that is the integral multiple of, integral multiple of charge of one electron. एक इलेक्ट्रॉन का जितना charge होता है उसका इंटीग्रल मल्टीपल, इंटीग्रल मतलब इंटीजर, तो एन क्या होता है, इंटीजर होता है। तो ये चीज़ क्वांटाइजेशन ऑफ charge का जो टर्म है, ये अभी आप लोग को टर्म इंट्रोड्यूस, अ, अ, नहीं है, बट इतना याद रखना है कि क्यू इक्वल टू क्या लिखते हैं, number of electrons, Q equal to N into E, total charge Q equal to number of electrons into charge of one electron. यही मेरा क्या होता है, फॉर्मूला होता है कि अगर सपोज हमारे पास पता है कि अगर 1.6, अगर 1.6 point six into ten minus nineteen coulomb charge होता है, वो कितने इलेक्ट्रॉन्स में होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन्स, एक इलेक्ट्रॉन होगा तो इतना charge होगा 1.6 point six into ten minus nineteen coulomb एक इलेक्ट्रॉन्स पे। तो अगर सपोज, अ, दे दिया जाए कि अगर 5 कूलम, अ, ये charge है किसी बॉडी पे तो कितना इलेक्ट्रॉन्स होगा, इस तरह से, तब हम लोग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने का फॉर्मूला निकालते हैं। तो यहाँ पे अगर सपोज क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि one coulomb, one coulomb charge में कितना इलेक्ट्रॉन्स है, तो हमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालना था, क्यू इक्वल टू क्या होता है, एन इंटू ई। तो एन निकालने के लिए क्या करेंगे, N equal to Q upon E, Q upon E, और क्यू जो है 1 कूलम दिया तो 1 कूलम अपॉन एक इलेक्ट्रॉन पे कितना charge होता है, one point six into ten minus nineteen coulomb. अब देखो यहाँ पे हम लोग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकाला, राइट, तो यहाँ पे माइनस पुट करने की जरूरत नहीं है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे charge का मैग्नीट्यूड इंपॉर्टेंट है, ना कि उसका साइन, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं ना, तो सिंपली 1.6 point six into minus nineteen coulomb करेंगे तो इस तरह से निकालने के बाद जो हमारा वैल्यू आएगा वो 6.2 point two into ten, ten raise power eighteen आ जाएगा। इसका मतलब कि एक कूलम में कितना इलेक्ट्रॉन्स होता है, तो six point two five into ten raise power eighteen electrons. अब, अब आते हैं यूनिट का, तो करंट का हमने यूनिट लिखा I current I equal to Q by T, तो करंट क्यू बाई टी है तो क्यू मतलब charge और charge का होता है कूलम, टाइम का होता है सेकेंड। That means current का जो यूनिट हो गया वो क्या, कूलम पर सेकेंड, और कूलम पर सेकेंड को ही दूसरा नाम दिया गया है इस यूनिट में, that is ampere.
ampere. Coulomb का ही दूसरा जो यूनिट दिया गया है कूलम पर सेकेंड का, that is ampere. इसीलिए electric current का जो एसआई यूनिट होता है that is ampere, ये ध्यान रखना है। electric current का एसआई यूनिट क्या हो गया, एसआई यूनिट हो गया ampere, A M P E R A. और ampere को हम लोग स्मॉल कैपिटल ए से, सिंगल लेटर से ए से डिनोट करते हैं, राइट। Now अब क्वेश्चन जो है जनरली अब जो क्वेश्चन का पैटर्न जो है चेंज कर गया। अब they will not ask from you what do you mean electric current. अब ये यूनिट में पूछा जाता है कि सपोज अगर current I equal to है Q by T, current I equal to है क्यू बाई टी, तो यहाँ पे वन यूनिट का बात करें तो करंट का यूनिट ampere है, तो इसके जगह पे 1 ampere पुट कर सकते हैं यूनिट में, और charge में 1 कूलम अपॉन 1 सेकेंड। तो आपको क्वेश्चन में जब पूछा जाएगा कि define 1 ampere current, 1 ampere current क्या है, तो जब भी 1 ampere current या वन एम, वन यूनिट का कुछ भी पूछा जाए तो उसका क्या करो, न्यूमेरिकली आप फार्मूला लिख लो पहले, आप फार्मूला के अकॉर्डिंग डिफाइन कर देंगे। तो यहाँ पे क्या उसी तरह से 1 ampere current क्या है, जब 1 कूलम ऑफ charge फ्लो करेगा in 1 second through any particular area, यही 1 ampere current है, तो यही डिफाइन किया गया है, ठीक है। If 1 coulomb charge passes through particular area in 1 second then the electric current is said to be 1 ampere. जब एक कूलम ऑफ charge क्या करेगा, एक सेकेंड में पास करेगा थ्रू पार्टिकुलर एरिया, तब electric current को क्या बोलते हैं, 1 ampere बोलते हैं, राइट। तो ये ध्यान रखना है 1 ampere का। नाउ अब कुछ कन्वर्जन होता है, जैसे कि सपोज 1 मीटर में कितना सेंटीमीटर, तो 100 सेंटीमीटर, ये कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स होता है, अलग अलग है। उसी तरह से मिली, माइक्रो, नैनो, पिको ये सब होता है, लेकिन हम उतने डिटेल्स में नहीं जाएंगे। हम लोग क्या करेंगे, सिंपली मिली, माइक्रो और नैनो का पढ़ेंगे। तो 1 मिली ampere, 1 स्मॉल एम, इसके ऊपर तो 1 मिली ampere, तो 1 मिली ampere में कितना ampere, तो टेन रेस्ट में माइनस थ्री ampere. और ये क्वेश्चन जो है, अ, टू, टू थाउजेंड ट्वेंटी का जो बोर्ड हुआ था, 2020 का जो बोर्ड हुआ था इस बार सीबीएसई का 10th का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था इस तरह से कन्वर्जन यूनिट में, राइट। तो इस तरह से अच्छी तरह से इसको ध्यान में रख लें। <clears throat> तो क्वेश्चन क्या है कि 1 मिली ampere में कितना ampere, तो टेन रेज माइनस थ्री ampere, इसको डिनोट करते हैं इस तरह से, you can see 1 M equal to ten minus three ampere. उसी तरह से 1 माइक्रो ampere, तो 1 माइक्रो ampere, तो इसे म्यू, इसको बोलते हैं न्यू साइन और ए, तो 1 micro ampere equal to ten raised minus six ampere इस तरह से, राइट। तो यहाँ पे लिखा हुआ है symbol, you can see second वाला। उसके बाद होता है 1 N A, small N A, इसको बोलते हैं nano ampere, nano ampere, N A N O, nano ampere, nano car जिस तरह से होता है। तो 1 nano ampere equal to ten raise power minus nine, ten raise power minus nine, ये है जो 1 नैनो ampere में कितना, ten raise power minus nine ampere होता है। नाउ अब जैसे कि अलग-अलग चीज़ें होती है, फिजिकल क्वांटिटी होती है, उसको मेज़र करने के लिए हम लोग कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं। जैसे सपोज डिस्टेंस मेजर करना होता है तो हम लोग ओडोमीटर यूज़ करते हैं, स्पीड मेजर करना होता है तो स्पीडोमीटर यूज़ करते हैं। उसी तरह से अगर electric current किसी कंडक्टर में जा रहा है, सपोज ये कंडक्टर है, इसमें करंट I जा रहा है, तो electric current कितना जा रहा है उसको मेजर करने के लिए हम लोग कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, तो उसको बोलते हैं ammeter, A double M E T R, ammeter बोलते हैं उसको। तो electric current को मेजर करने के लिए हम लोग ammeter का यूज़ करते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ammeter को हम लोग कैसे कनेक्ट करते हैं किसी वायर में या सर्किट में, तो वो हम लोग करेंगे। अब टर्म आ जाता है सर्किट भी आ जाता है, तो सर्किट क्या है पहले, सर्किट का मतलब है कि एक continuous and close path of electric current, electric current का कंटिन्यूअस और क्लोज पाथ। देखो एक्चुअली में हम क्या है यहाँ पे ज़्यादा हम ए, मतलब टिपिकल जो है डेफिनेशन उस तरह से नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि आप लोग को बुक्स में डेफिनेशन मिल जाता है, राइट, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, इसलिए हम क्या ज़्यादा हम लोग क्या कर रहे हैं डिटेल्स में वो डेफिनेशन को हम लोग नहीं लिख रहे हैं, सिंपल सा लैंग्वेज में लिखते हैं, so that you will be able to understand and you can make of your own sentence, आप लोग खुद से बना सकते हो। तो सर्किट यहाँ पे जो electric circuit जो है वो है क्या, और सर्किट, तो इसमें क्या है कि एक कंटिन्यूअस मतलब लगातार भी होगा और क्लोज होगा, ऐसा नहीं कि कोई ओपन हो। जैसे सपोज यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे एक सेल है, उसके बाद कंडक्टिंग वायर से की है, फिर ammeter लगा हुआ है, फिर बल्ब लगा हुआ है, फिर इस तरह से कनेक्ट हो गया। तो है क्या यहाँ पे कि एक तो कंटिन्यूअस है, मतलब सब क्या कनेक्टेड है इस तरह से, कोई भी ओपन नहीं है, तो कंटिन्यूअस और क्लोज्ड पाथ रहेगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, सर्किट बोलेंगे, electric circuit बोलेंगे। अगर सपोज कोई भी पार्ट इसमें सपोज ब्रोकन है, सपोज इस तरह से गया, इस तरह से गया, यहाँ से ब्रेक है, तो this won't be electric circuit, इसको यहाँ पे ओपन है तो इसको electric circuit नहीं बोलेंगे। तो electric circuit मतलब कंटिन्यूअस एंड क्लोज पाथ जो होगा उसी को क्या बोलेंगे, electric circuit बोलेंगे, राइट। तो ammeter को जो हम लोग कनेक्ट करते हैं वो हमेशा क्या होना चाहिए, सीरीज में होना चाहिए। सर्किट में कैसा कनेक्ट करते हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन करते हैं। अब फिर एक टर्म आ जाता है सीरीज, तो सीरीज को भी हम लोग आगे पढ़ेंगे, तो अभी के लिए ध्यान में रखना है कि ammeter को जो कनेक्ट करते हैं सर्किट में वो कैसा है, सीरीज में कनेक्ट करते हैं। जैसे you can see यहाँ पे क्या है, ये है कंडक्टिंग वायर, यहाँ पे ammeter कनेक्शन है, इसको बोलते हैं सीरीज कनेक्शन। सीरीज कनेक्शन का मतलब ही समझ लो कि एंड टू एंड कनेक्शन, एक एंड जहाँ पे खत्म होगा वहीं से हम लोग क्या कर देंगे, दूसरे को कनेक्ट कर देंगे, तो उसको बोलते हैं एंड टू एंड कनेक्शन बोलते हैं। तो अभी के लिए लिव कर सकते हो इसको, बस अभी समझ लो कि ammeter को हम लोग electric circuit में सीरीज कॉम्बिनेशन में यूज़ करते हैं। Then है इस सर्किट में हम लोग देख सकते हैं कि अलग अलग कंपोनेंट्स क्या है इसमें यूज़ किया गया है, इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स बोलते हैं इसको। तो एक जैसे कि स्विच है, एक एक टर्म है की, की को ही बोलते हैं स्विच भी। तो स्विच क्या होता है, तो आप conducting link with circuit and cell, एक कंडक्टिंग लिंक होता है, अगर लिंक को ऑफ कर देना है मतलब बंद कर देना है तो स्विच को ऑफ कर देंगे, अगर लिंक को ऑन रखना है तो स्विच ऑन कर देंगे, यही स्विच है बस। नाउ अब यहाँ पे क्या है, एक न्यूमेरिकल है। क्वेश्चन क्या है कि current of 0.25 ampere is drawn by filament of electric bulb for 20 minutes. यहाँ पे क्या क्या देखो, जब भी क्वेश्चन आए न्यूमेरिकल आए तो क्या करो, जो जो वैल्यू दिया उसको लिख लो। तो यहाँ करंट दिया हुआ है 0.25 ampere, इसका मतलब कि करंट I का वैल्यू हो गया 0.25 ampere. You can see यहाँ पे लिखा हुआ करंट I है, जो जो डाटा लिखा है उसको लिख लो। तो current I equal 0.25 ampere. उसके बाद है फॉर ट्वेंटी मिनट्स, टाइम दिया हुआ है ट्वेंटी मिनट्स, तो टाइम ट्वेंटी मिनट्स है, लेकिन याद करो टाइम हम लोग सेकंड में लेते हैं, राइट। इस ऐसा यूनिट क्या होता है, सेकंड। तो हम लोग क्या किए, इसको मिनट में है तो सेकंड बदलने के लिए सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दिए तो ये will get twelve hundred second. Then question ये है, find the amount of electric charge that flows through the circuit. अब टोटल charge कितना फ्लो करेगा ये पूछा गया, मतलब you are asked about the Q, Q का वैल्यू पूछा गया। तो हमारे पास आई है, टी है और क्यू पूछा गया। तो ऐसा कौन सा फार्मूला था जो होता है जो करंट I, charge Q और टी को रिलेट करता है। तो फार्मूला क्या होता है, I equal to Q by T, यही होता है ना, current I equal to Q by T. तो क्यू निकालना है तो क्यू बराबर क्या हो जाएगा, आई इंटू टी, करंट क्या हो जाएगा, आई इंटू टी हो जाएगा। मतलब दोनों करंट को और टाइम को दोनों क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करेंगे इस तरह से zero point two five into twelve hundred जो सेकेंड आया है, तो you will get, simplify करने का आ जाएगा थ्री हंड्रेड कुलम, मतलब इतना क्या करेगा, charge फ्लो करेगा, राइट। और कभी-कभी अगर थ्री हंड्रेड कुलम charge आएगा तो इसमें एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अगर इतना कुलम charge फ्लो किया तो कितना इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हुआ। तो फिर वही quantization ऑफ charge का यूज़ करो तो Q is equal to N into E, तो एन निकालने के लिए क्यू बाई ई, मतलब इस charge में थ्री हंड्रेड में क्या करना है, one point six into ten raised power minus nineteen से डिवाइड कर दोगे तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिल जाएगा, राइट। अब कुछ जैसे हम लोग क्या करते हैं अपने आ, मतलब छोटे स्केल पे क्या कर सकते हैं कि हम लोग इलेक्ट्रॉन्स का ये कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं फ्रॉम वन बॉडी से अनदर बॉडी, charge particles कैसे क्रिएट होता है। तो जैसे सपोज कोई भी एटम्स है, कोई बॉडी है, अगर फ्री स्टेट में है तो उसमें number of electrons number of protons क्या होता है, सेम होता है, इसीलिए क्या होता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, उस पर कोई charge नहीं होता है। लेकिन सपोज अगर हम बॉडी को रब करते हैं, रब करने से क्या होता है कि वो टेम्परेचर क्रिएट होता है, हीट क्रिएट होता है, और हीट जैसे क्रिएट होता है तो कुछ एट, कुछ ऐसे एटम्स होते हैं जिसका आयनाइजेशन एनर्जी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ये जो टेम्परेचर होता है बहुत कम होता है, कि वो कम ही टेम्परेचर में इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर देता है। कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जो कि क्या करते हैं, एटम्स होते हैं जो कि कम ही टेम्परेचर, कम ही हाँ टेम्परेचर पे क्या होता है कि वो इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लेता है, राइट। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, कुछ प्रैक्टिकल रब करके इस तरह से हम लोग प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि सपोज यहाँ सेकेंड स्टेट में लिखा हुआ है कि जब दो बॉडीज है, जैसे कि सपोज हम लोग क्या करते हैं, एक ग्लास है और एक सिल्क है, हमारे पास एक ग्लास है और एक सिल्क ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट है, ग्लास और सिल्क। अगर दोनों को रब करेंगे, मतलब एक दूसरे पे उसको हम लोग ये करेंगे तो क्या होगा, उसमें टेम्परेचर क्रिएट होगा, हीट प्रोड्यूस होगा। हीट प्रोडक्शन से क्या होगा कि जो कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो क्या करेगा, ग्लास से सिल्क पे चला जाएगा। सपोज ये ग्लास है और ये सिल्क है, इस तरह से दोनों को रब करेंगे, सिल्क हो गया, ये ग्लास हो गया। तो जब दोनों को रब करेंगे तो क्या होगा, ग्लास से जो इलेक्ट्रॉन्स होता है वो सिल्क पे चला जाएगा। तो ग्लास इलेक्ट्रॉन्स सिल्क पे जाएगा तो इलेक्ट्रॉन्स जो ग्लास की तरफ कम गया, तो इलेक्ट्रॉन्स कम आएगा, इसका मतलब कि प्रोटॉन्स ज़्यादा होगा। अब प्रोटॉन्स ज़्यादा हो गया, इसका मतलब कि पॉजिटिव charge हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या होता है कि ग्लास जो है क्या हो जाता है, पॉजिटिवली charge हो जाता है। अब ग्लास से इलेक्ट्रॉन्स किया सिल्क पे, तो इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा आ रहा है क्योंकि पहले तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था रहता है फ्री स्टेट में, तो इसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो रहा है, इसका मतलब कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, निगेटिव charge पार्टिकल हो जाएगा। इसलिए सिल्क जो है निगेटिवली charge हो जाता है और ग्लास जो है पॉजिटिवली charge हो जाता है। जिधर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन उधर निगेटिव, जिधर कम इलेक्ट्रॉन वो पॉजिटिव बन जाएगा। उसी तरह से दूसरा है कि अगर कोई इबोनाइट रॉड है, सपोज ये रॉड है, यह इबोनाइट रॉड है, इस तरह से इबोनाइट रॉड है, और जब इसको हम लोग क्या करते हैं, उल से ये करते हैं, उल डब्लू डब्लू एल उल, उल से क्या करते हैं, रब करते हैं। तो इस बार क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन्स हो जो है वो उल से इधर चला जाएगा, राइट, उल से इधर जाएगा। अब क्वेश्चन ये होता है कि सर किसमें से किस जाएगा, तो इससे ये सब चीज़ें जो है ये क्या एक्सपेरिमेंटल चीज़ है, मतलब इसको जरूर करते हैं तो जिसका ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी होगा, इलेक्ट्रॉन लूज़ करने का जो कैपेसिटी जिसके पास होगा वो लूज़ कर देगा, राइट। तो यहाँ पे उल से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन चला जाएगा इबोनाइट रॉड में, तो उल का इलेक्ट्रॉन कम जाएगा, इसका मतलब ये पॉजिटिव बन जाएगा, पॉजिटिवली charge हो जाएगा, और इबोनाइट रॉड पे आ जाएगा इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा, इसका मतलब नेगेटिवली charge हो जाएगा। तो इस तरह से charge particles क्रिएट होता है, राइट। तो ये दो पॉइंट जो है इसको मेंशन, इसको क्या है रिमेंबर कर लेना है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अगर इबोनाइट रॉड को हम लोग ये, ये करेंगे, रब करेंगे उल के साथ, तो कौन पॉजिटिवली होगा कौन निगेटिवली होगा। और जब सिल्क को रब करेंगे हम लोग, सिल्क को करेंगे ग्लास के साथ, तो वो इस तरह का और कौन पार्टिकल्स कौन सा charge क्रिएट होगा इस तरह से, राइट। तो हम लोग क्या करते हैं आज के लिए इतना ही रखते हैं, और नेक्स्ट क्लास में जो है हम लोग फिर से आगे का जो टॉपिक है वो सब टॉपिक जो है उसको डिस्कस करेंगे। So thanks for joining the class.